वाहे गुर्जी का खाल्सा वाहे गुर्जी की फते अग्ये साखी कांग पसुंड नाल होई तां गुरु जी मैं अते मर्दाना अते शिरी गुरु नानक जी तिन्ने कांग पसुंड दे आसन पर जाय खड़े होए तां अग्ये कांग पसुंड कथा करदे आहे जद कथा दा पोग पाया ता साब सिद मुनी देवता अपने अस्थान नूं गए साब पंचिया दे रूप हैसन ता शिरी गुरू जी आग्या से मरदाना किर्तन करन लगा ता कांग पसुन्ड सुन के केहा एक इसका शब्द है और किसका केहा है मरदानी आख्या गुरू नानक का केहा जीया दे उदार करन वास्ते कथा किर्तन किता है अते साथ निरंजन निरंकार ने आप अफ्तार तार्या है सो एही नानक तपा है ता मरदानी केहा है रखीसर जी ए हैन जो तुमारे सानमुक बैठे हैन ता कांग सुन्ड सुन कार बड़ा परसन पया अते बाबा जी दे चर उपर मत्था टेकिया अते गुरु नानक जी बड़े परसन हुए अते किया है रिखी जी तुसी उत्तम सरोता हो शिरी पगवंत जी का जास सुन के परसन होते हो कैस रोता राग रागनी की पर्ख करते हैं तुम उत्तम सरोता है जो शब्द दे तात पर परजनू लबदे हो ता कांग पसुन्डने केहा है नानक तपाजी जो शब्द दे तात परजनू समझ दे हैन सो रास पिंदे हैन जो राग तान नू समझ दे हैन सो शिल्लड खान दे हन ता पाई बाले ने पुछिया है परमहंस रिखीशर जी तुसी महापुर्ख हो जी पगवंत दे प्रेमी ह तुसा कांग दी देही क्यूं कर पाई ता कांग पसुंडने अख्या है संत जी इस देही दे परताप करके मैं पगवंत दे दर्शन दा अधिकारी पैया हूं इस देही दे परताप करके मैंनू पगवंत दे करन दी परतीत पैया है इस वास्ते ए देही मिन्नू प्यारी है अते जाद प्रल्यकार हुंदी है जल्दी और अगंदी तद मैं ओही रूप बन जन्दा हाँ ए शक्त भी मिन्नू इस देही करके मिली है अर सोईचत मिर्त जद चाहो तद ही मरो ए भी इस देही की किरपा करके है ता गुरु जी मैं पुच्या है रिखी जी ए दे का कारण क्या है ता कांगप सुंड ने कहा पिशले जनम मेरा ब्रह्मन देकार जनम हैसी ते सरगुन भी उपासना करदा सा ता गुरु जी ने उपासना दसी ता मैं बार बार सरगुन दी उपासना पुच्छा ता गुरु जी ने कहा तुम बड़ा कांग दी तरा लोंदा है ए बचन सुनके मैं गुरु जी दे चरना हुते मत्था टेक्या अते प्राथना किती है गुरु जी तुमारा बचन सत होवेगा आप सत वाद दी हो कांग दी दे मिले ते परमेशर दा नाम ना विसरे ता गुरु जी वार दित्ता तेरे रिदे ते पगवंत दी पगती विसरे ना ही ते मृत्तु तेरे अधीन होवेगी जाद तेरी इच्छया होवे ताद मरी और पिता मेरा डांड नामा है ते माता मेरी अलमका इनको ब्रह्मा का वर्षी पिछले जनमरी की हैसन इस माता पिता ते मेरी कांग दी दे भी थी तिन्ना गुरू दी किर्पा करके शिरी राम मंतर स्वास स्वास जपना मेंनू चित रहा है इस राम नाम के पजनकारास मेंनू आया है इस करके मैं यह नहीं त्याग सकता मेरे देख दियां कई वाल परलो आई जे जाल दी परलो हुंदी है ता जाल हो जन्दा है ते अगन नाल अगन हो जन्दा है ऐसी परलो हुंदी है तैसा रूप तारता हो मुझे स्वास का संजम प्रापत हुआ है सो मैं मर्दा नहीं ता गुरु नानक जी के हा रोम रिखी ते तुसी भी बड़े चिरिन जीव हो तुमारे देख दिया कई होए हैं कई हो वनगे जिनना शिरी राम दा सिमरन कीता है सदा अबियास शिरी राम नाम जी का कर दे है सो जनम मर्ण विच्च नहीं अम दे सदा सुखी रेंदे हन ता गुरु जी मैं ते मर्धान ने केहा रिखी जी जो आप दे केहा है सो सब सात है ता गुरु नानक जी कांग पसुन्ड पासों विद्या होए गुरु नानक जी ते मैं ते मरदाना ते ने फेर अलाँ चीन परबत ते गए ता मरदाने पुछिया जी असी हुन किते आए हां ता गुरु जी किया मरदाना अलाँ चीन परबत ते आए हां ते सुन मरदानिया अते प्रहलाद पगत दा एते राज है प्रहलाद पगत अल्लाद राज करदा है ता मरदाने आक्या जी प्रहलाद पगत एते ही है फिर मरदाने पुछिा जी उस दा दर्शन भी होवेगा गुरु जी के आमर्दान्या सबो दर्शन हो मनगे पर उतावला ना हो जद ए बात करदे आहे तिचरा नू अल्ला पंखिया आन केरा कते है जो उन्ना अल्ला दा सरदार आहा उसने एक बचन केहा अल्ला बाच अल्ला मिल कर पाया केरा कौन ग्रह तुम करोब सेरा कौन मनोरत इहां आए कौन नाम तुम किने पठाए अल्ला चीन पूछ है बाता पिंड पाये कर फिरते काचा गुरु नानक जीवाच अल्ला मिलकर पाया केरा हिर्दे पीतर ल्याब सेरा दर्शन कारण इहां आया एक निरंजन आप मिलाया फूट जाये जे होएक चाया जब पाका तब ठनक ब जाया सुन अल्ला चीन नानक कार अरदास एक निरंजन राखियास अल्ला गुरु नानक जी दिया चर्ना को लगा दोडन ता शिरी गुरु जी केहा सुन पायी अल्ला चीन असी तो साड़े दर्शन नू आई हां पला हुआ दर्शन पाया ता अगो अल्ला चीन बोलिया जी असी निहाल हुए हाँ तुम हम को किर्तारत किया है हमारी नगरी पवित्र हुई ता मरदाना बोलिया अल्ला चीन जी इहां जो प्रहलाद पगत है सो कहा है ता अल्ला चीन ने कहा पाई ओ ता इहां ही है अते हमारा राजा है उसका भी दर्शन करिये बड़े पगत हैन जी तब प्रहलाद पगत एक उची पहाड़ी पर आसन था ते उच्छे जाए शिरी गुरु नानक जी करतार कहा ता अगे प्रहलाद पगत मगन बैठा ता जद प्रहलाद पगत दी तारी खुली ता प्रहलाद पगत ने अख्या अरे पाई तू कौन है इहां तो आदमी दीर गमता नहीं तू किस तरह आया है गुरु नानक जी के यहां पगत जी हम करतार दे बंदे हां हमको करतार ही ले आया है ता फिर प्रहलाद पगत बचन बोलिया प्रहलादो वाच बास्चन तोए आच्छा हुए कौन आच्छा दूद चोए कौन समायन बीच समाया कौन ठोर रक दई जमाया कौन जतनकर कड़िया माखन कौन ताउंदे निर्मल चकन उचे प्रहलाद सुन नानक तपा किस्ते बुज्या आपते आपा गुरु नानक जीवाच तान तोए आच्छा बास्चन किया मनुमा चोए दुद मत लिन्ना अगन अगन ते पाहु बनाया गुरु उपदेश समाया गुर किर्पा साद लिन्ना माखन हर किर्पा निर्मल तत चक्खन संत संग लेदैं जमाया मत को मत शब्द प्रगटाया प्रन्वे नानक सुन पगद प्रहलाद मुए सूज पड़ी है आद जुगाद प्रहलादो वाच तन गुरु जिन दिया ग्यान कालजूग अंदर आच्छा त्यान आच्छी करनी आच्छा पेख आच्छा बुद आच्छा विवेक सुन नानक परतक साध राम नरायन तुमईरे साथ गुरु नानक जीवाच तन नरायन तन सुराम जीन चलत दिखाया आतम राम ऐसी पगत पई तुमारी तंतकाल प्रभ की नीकारी सास सास प्रभ नाम चितारिया नानक जी का काज सवारिया ता प्रहलाद पगत क्या नानक तपा जी तेनु कालजुग विच्च राम जी ने वड़ा पगत कीता है और आपके संजोग बोतियां का उदार होवेगा तेरी शिरी राम जी ने अग्गी नदर खोली है तेरा वड़ा पर तक होवेगा इस कालजुग विच्च अग्गे कबीर पगत एथे आया है ते जां आपको करतार ने आंदा है ता मरदाने प्रहलाद नो पुछिया है पगत जी तुसी भी वड़े पगत हो अते तु साड़े पिच्चे राम जी वड़ा चलतकार दिखाया है तेरी राम जी ने वड़ी नदर खोली है पगत जी इते होर कोई भी पहुंचिया है के कबीर ते नानक तपा ही पहुंचिया है ता प्रहलाद पगत बोल्या पाई नानक तपे पासो पुछले होर भी आवसी के ना आवसी कोई ता मरदाने केया जी तुसी वड़े पगत हो ते अगली ते पिछली सब आपनू सत जु थी आद लेके मलूम है तां प्रहलाद पगत ने कहा सुन पाई इस जया कोई होवेगा तां एथे पहुंचेगा और सदा एथे पहुंचना काम नहीं अगे वड़े वड़े पगत होए हैं अते होवन गे पर पहुंचया कोई नहीं तां फिर मरदान ने पुछिया जी ओ काद ह होसी कि ते नेडे जुग विच होसी तां प्रहलाद पगत केहा सुन पाई काल जुग विच होवेगा जद नानक तपा सच खंड जावेगा तां इस तों पिछे सौं वरे होसी अते इनना तेहां तो बगैर होर कोई ना आवसी तां मरदान ने पुछिया जी त्रे केडे हैं प्रहलाद पगत केहा पाई अग्गे कबीर होया है तेहुन नानक तपा हुआ है अते फेर ओ होसी तां मरदान ने पुछिया जी कबीर जुलाहा होया ते नानक खत्री होए अते जी ओ किस वर्न विच होवेगा जी ते किस तर्थी होसी केडे शेर तां प्रहलाद पगत केहा पाई पंजाब तरती ते वर्न जाट ते शेहर वटाले विच हो सी ता मरदान्ना शिरी गुरु जी दे चरना ते टैप्या गुरु जी मैं पुला हाँ ता गुरु नानक जी के हाँ सुन मरदान्ना जो पूरण पुर्ख हैन सो पाज नहीं रख दे फेर प्रहलाद पगताख् जो पूरण पुर्ख हैन ओ अपनी वडियाई नहीं कर दे जियूं की तियूं ही आखदे हैन ता मरदान्ना दीन होए के चुप कर गया ता गुरु नानक जी यते मरदान्ना आते प्रहलाद पक्त बहुत खुशी होए के आपस विच्च परसंस्ता ते बच्चन बिलास करके अनान्द होए ता गुरु जी केहा पक्त जी हुन असानूर जाए देवो ता प्रहलाद पक्त ने केहा तपा जी तुझ को राम जी कीर जाए है तपा जी जहां तुम्हारी खुशी आवै तहां खेलो बोलो पाई जी वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु जी का खारस वाहि गुर्जी की फते